दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं आईटी सेक्टर के एक शेयर्स के बारे में, जिसका नाम है हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजीज लिमिटेड। जी हां दोस्तों, हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजीज के लिमिटेड के अंदर आज के ट्रेडिंग सेशन के दौरान आपको नया 52 वीक का हाई भी देखने को मिल चुका है। साथ ही साथ आज आपको इस शेयर्स के अंदर मार्केट ओपन होते से ही 10% तक की रैली यहां पर आप देख सकते हैं। साथ ही साथ हैप्पीएस्ट माइंड में वॉल्यूम बेस्ड काम भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है, तो इसके पीछे दो बहुत बड़े रीज़न यहां पर निकल कर आए हैं। दोनों रीज़न को वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। उसके पहले यदि आपने चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। अगर आप हैप्पीएस्ट माइंड के आज के ट्रेडिंग सेशन को एनालिसिस भी करेंगे तो आज की शेयर प्राइस ग्यारह सौ पंचानवे रुपये पर ओपन होती है और ओपन होते ही आपको इसके अंदर कुछ बड़ी रैली यानी कि लगभग 100 पॉइंट की तेजी यहाँ पर देखने को मिल जाती है। चलिए सबसे पहले रीज़न की मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, जिसके कारण हैप्पीएस्ट माइंड के अंदर आज के दिन आपको लगभग 10% तक की तेजी देखने को मिल चुकी है। जैसा कि आपको पता है कि माइंडट्री ने अपने Q1 के रिजल्ट यहां पर डिक्लेयर कर दिए हैं। रिजल्ट काफ़ी शानदार रहे हैं, जिससे जो एक्सपेक्टेशन है हैप्पीएस्ट माइंड की वो भी कई गुना तक बढ़ गई है। क्योंकि हैप्पीएस्ट माइंड साथ ही साथ जैसा कि आपको पता है कि एक और आईटी सेक्टर की दिग्गज कंपनी जो कि आज इन्फोसिस के भी क्वार्टर फोर के नंबर्स आने वाले हैं। इन्फोसिस के रिजल्ट जैसे ही पब्लिश होंगे आपको हमारे यूट्यूब चैनल से अपडेट कर दिए जाएंगे। साथ ही साथ आपको हमारे Telegram Channel से भी सारी अपडेट दे दी जाएगी। तो यदि आपने अभी तक Telegram Channel को ज्वाइन नहीं कराए तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां से आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए बात कर लेते हैं माइंडट्री के। तो यहाँ पर Q1 के नंबर बहुत ही शानदार आए हैं, जिसका अल्टीमेटली बेनिफिट यहाँ पर हमें हैप्पीएस्ट माइंड के अंदर भी देखने को मिला है। लेकिन सेकेंड सबसे बड़े रीज़न की यहाँ पर बात कर लेते हैं। जो सेकंड सबसे बड़ा रीज़न यहाँ पर निकल कर आ रहा है हैप्पीएस्ट माइंड के अंदर 10% तक की रैली का, वो है एएसएम लिस्ट। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि हैप्पीएस्ट माइंड को एएसएम लिस्ट के अंदर इंक्लूड किया गया था स्टेज वन में, और स्टेज वन में जब हैप्पीएस्ट माइंड को इंक्लूड किया गया था तब भी हमने आपके लिए वीडियो बनाई थी और तब हमने आपको बताया था कि जब शेयर एएसएम लिस्ट से बाहर आएगा तब आपको इसके अंदर एक बड़ा ब्रेकआउट बनते हुए देखने को मिल सकता है, तो आपको इस शेयर के अंदर खरीदारी करना चाहिए। और ऐसा ही कुछ आज के ट्रेडिंग सेशन के दौरान हमें हैप्पीएस्ट माइंड के अंदर देखने को मिला। सुबह सुबह ही खबर आ गई कि हैप्पीएस्ट माइंड जो कि यहाँ पर एएसएम लिस्ट की स्टेज वन में था वो यहाँ पर बाहर आ चुका है। और जैसे ही कोई भी शेयर एसएम लिस्ट से बाहर आता है तो वहाँ पर हमें कुछ बड़ी रैली देखने को मिलती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फाइव डेज़ की मॉनिटरिंग के बाद में जैसे ही हैप्पीएस्ट माइंड एसएम लिस्ट के बाहर से बाहर आता है, तब आपको इस शेयर के अंदर 10 परसेंट तक की रैली बनते हुए देखने को मिल जाती है। इसीलिए मैंने आपको लास्ट वीडियो में एचएफसीएल से भी बताया था कि एचएफसीएल को भी एसएम लिस्ट के अंदर इंक्लूड किया गया है, जिसके कारण उस शेयर पर भी प्रेशर हमें देखने को मिल रहा है। साथ ही साथ एफली की भी बात करें तो एफली के ऊपर भी यहाँ पर इसी कारण हमें यहाँ पर प्रेशर बनते हुए देखने को मिल रहा है। बात करें हैप्पीएस्ट माइंड के पिछले वन ईयर्स के रिटर्न्स में, जैसा कि आपको पता है सितंबर वन मंथ में ही हमको यहाँ पर हैप्पीएस्ट माइंड की लिस्टिंग देखने को मिली थी एनएसई और बीएसई के अंदर, और लिस्टिंग के बाद से शेयर्स ने अपने शेयर होल्डर्स को लगभग 250 परसेंट तक के रिटर्न्स यहाँ पर यह कंपनी बनाकर दे चुकी है। आईटी सेक्टर की इस दिग्गज कंपनी के अंदर अगर आपने इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो अभी भी यहाँ पर मैं आपको अपनी पोजिशंस को होल्ड करने के लिए कहूँगा, क्योंकि आज आपको पता है इन्फोसिस के रिजल्ट आने वाले हैं। इन्फोसिस के रिजल्ट काफ़ी शानदार आने की उम्मीदें हैं। साथ ही साथ कल के दिन हमें विप्रो के रिजल्ट भी देखने को मिलने वाले हैं। तो इन आईटी सेक्टर की दिग्गज कंपनियों के अंदर अगर रिजल्ट बहुत शानदार आते हैं तो उसका इम्पैक्ट इन्फोसिस विप्रो पर तो देखने को मिलेगा ही, लेकिन साथ ही साथ में हैप्पीएस्ट माइंड के ऊपर भी आपको देखने को मिलेगा। हैप्पीएस्ट माइंड की अगर वॉल्यूम बेस काम की तरफ नज़र मारें, उसके पहले आज ही के दिन आपको नया 52 वीक का हाई भी हैप्पीएस्ट माइंड के अंदर देखने को मिल चुका है। और अगर वॉल्यूम बेस काम की तरफ भी आप नज़र मारेंगे तो आज के दिन हैप्पीएस्ट माइंड में मार्केट क्लोज होने तक यानी कि तीन बजे तक बयासी लाख चौबीस हज़ार क्वांटिटी ट्रेड हो चुकी है, जो कि पिछले एक महीने में सबसे ज़्यादा है। साथ ही साथ वॉल्यूम बेस काम की भी, डिलीवरेबल बेस काम की भी बात करें तो लगभग साढ़े सत्रह परसेंट डिलीवरेबल बेस क्वान्टिटी उठाई गई है, यानी कि चौदह लाख सैंतालीस हज़ार एक सौ नब्बे क्वांटिटी डिलीवरेबल बेस पर ट्रेड हुई है। हैप्पीएस्ट माइंड के भी क्वार्टर वन के नंबर्स काफ़ी शानदार आने की उम्मीदें हैं, क्योंकि अगर हम यहां पर कंपनी के ईयर ऑन ईयर बेसिस की परफॉर्मेंस की बात करें तो कंपनी के रेवेन्यू में लगभग साढ़े चौदह परसेंट की ग्रोथ हमें देखने को मिली है। नेट इनकम में पाँच सौ अस्सी परसेंट की, अर्निंग पर शेयर्स में भी 535 परसेंट की और नेट प्रॉफिट मार्जिन में भी चार सौ पंचानवे परसेंट की ग्रोथ देखने को मिली है। साथ ही साथ कंपनी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस Q1 के अंदर भी यहाँ पर देती हुई हमें नज़र आई है और यहाँ पर Q2 में भी कंपनी की परफॉर्मेंस काफ़ी इंप्रूवमेंट वाली हमें देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर इस शेयर्स को स्क्वायर ऑफ करने का तो बिल्कुल भी अभी के टाइम पर यहाँ पर बनता ही नहीं है। और इन्हीं सब के बीच कंपनी अब बहुत जल्दी आने वाले दो से तीन ट्रेडिंग सेशन के अंदर अपने बीस हज़ार करोड़ रुपए के मार्केट कैपिटलाइजेशन को भी यहाँ पर क्रॉस कर सकती है। तो यदि आपने हैप्पीएस्ट माइंड के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो मोमेंटम काफ़ी बुलिश है, आपको इस बुलिश मोमेंटम का बेनिफिट उठाना चाहिए। और अगर इस शेयर्स के अंदर अभी तक इन्वेस्टमेंट नहीं कर रखा है तो आप इस शेयर को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर इंक्लूड कर सकते हैं और जैसे ही थोड़े बहुत करेक्शंस आपको इस शेयर के अंदर देखने को मिले, आप इसके अंदर जल्दी से फ्रेश एंट्री बना सकते हैं। इन्फोसिस ने तो शानदार रिटर्न दिए ही दिए हैं, लेकिन साथ ही में हैप्पीएस्ट माइंड ने भी पिछले एक महीने के अंदर लगभग बयालीस परसेंट तक के रिटर्न्स अपने शेयर होल्डर्स को बनाकर दिए हैं। इन हैप्पीएस्ट माइंड के अगर शेयर होल्डिंग्स पैटर्न को भी आप चेक करेंगे तो यहाँ पर म्यूचुअल फंड ने भी अपने स्टेक को इंक्रीज करा है, साथ ही साथ फॉरेन इन्वेस्टर्स ने भी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अपने स्टेक को इंक्रीज करा है। और साथ ही साथ यहाँ पर अगर आप इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स को भी देखेंगे तो वो भी यहाँ पर अपने स्टेक को इंक्रीज करते हुए यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। तो सारी चीज़ें हमें यहाँ पर पॉजिटिव देखने को मिल रही है। अल्टीमेटली फॉरेन इन्वेस्टर्स के नंबर भी यहाँ पर इंक्रीज हुए हैं। तो यदि आपने शेयर्स के अंदर पोजीशंस बना रखी है तो एक साल के अंदर आप इसका दो हज़ार रुपये तक का टारगेट लेकर चल सकते हैं। हैप्पीएस्ट माइंड के अंदर हमें टेक्निकल रेटिंग्स, टेक्निकल सारे एनालिसिस बुलिश देखने को मिल रहे हैं। तो यदि आप इस आपने इस शेयर के अंदर शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट कराए तो कुछ लेवल्स का आपको कल के ट्रेडिंग सेशन के दौरान ध्यान रखना चाहिए, जिसमें पहला जो रेजिस्टेंस रहेगा कल के लिए इन्फोसिस का तो स्ट्रॉन्ग है ही, लेकिन साथ ही साथ हैप्पीएस्ट माइंड का तेरह सौ सैंतीस रुपये सत्तानवे पैसे रहने वाला है। साथ ही साथ हैप्पीएस्ट माइंड के अगर सपोर्ट की बात करें तो पहला सपोर्ट यहाँ से ग्यारह सौ चौपन रुपये का सत्रह पैसे का यहाँ से निकल कर आ रहा है, जिसे आप यहाँ पर पूरे वीक में लेकर चल सकते हैं। हैप्पीएस्ट माइंड के अंदर जैसा कि मैंने आपको कहा कि वॉल्यूम बेस्ड काम पिछले पूरे एक महीने में सबसे ज़्यादा आज के ट्रेडिंग सेशन में हमें देखने को मिल चुका है। तो यहाँ पर अब आपको थोड़ा सा अलर्ट हो जाना है। अगर आप फ्रेश पोजीशंस बनाना चाहते हैं तो थोड़ा सा इंतज़ार करिए, आपको डेफिनेटली यहाँ पर अपॉर्चुनिटी मिलेगी शेयर्स के अंदर फ्रेश पोजीशंस बनाने की। चलिए दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। आज की 10% की रैली के पीछे जो दो बड़े रीज़न थे वो ऑलरेडी मैं आपको यहाँ पर बता चुका हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अनदर किसी इंपॉर्टेंट अपडेट के साथ। तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड।